Welcome to my channel, hope you all are doing good. आज हम ड्रैगन फ्रूट के प्लांट्स की अनबॉक्सिंग करेंगे। ये प्लांट्स हमने ऑनलाइन ऑर्डर किए हैं अमेज़ोन से। जल्दी से हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमारे प्लांट्स कैसे आए हैं। ये देखिए कितनी अच्छी पैकिंग की हुई है, अच्छे से पैक करके ये प्लांट्स आए हुए हैं। अब इसको हम ओपन करते हैं, खोलते हैं और देखते हैं कि हमारे प्लांट कैसे आए हैं। ये ये देखिए हमारे प्लांट, तीनों ही प्लांट्स आ चुके हैं और तीनों ही हेल्दी प्लांट्स लग रहे हैं। ये प्लांट्स हमने टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में परचेज़ किए हैं अमेज़ोन से, ऑनलाइन ऑर्डर किया है दो सौ निन्यानवे रुपये में। अगर आप इसको नर्सरी से ऑर्डर करेंगे, नर्सरी से ले परचेज़ करते हैं तो आपको कम रेट में इजीली मिल जाएगा। डायरेक्ट आप नर्सरी से इसको ख़रीदते हैं तो कम रेट में इजीली मिल जाएगा। और जो ये प्लांट्स हैं, तीनों ही प्लांट्स में अलग अलग टाइप के फल आएंगे, फ्रूट्स आएंगे। एक प्लांट में पिंक कलर का फ्लैश कलर होगा, जो फ्रूट का गूदा होगा, फ्लैश कलर होगा वो पिंक कलर का होगा, गुलाबी होगा। दूसरे प्लांट में जो फ्रूट आएगा उसका जो फ्लैश कलर है वाइट होगा, सफ़ेद होगा। और तीसरे का फ्लैश कलर येलो होगा, पीला होगा। अब इस प्लांट्स को हम ट्रांसप्लांट करेंगे, पॉट में लगाएंगे। उसके लिए हमने सॉइल तैयार की है। इसमें हमने कंपोस्ट और, और सैंड और जो मिट्टी है, गार्डन सॉइल है, तीनों को बराबर मात्रा में लिया है और तीनों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। कंपोस्ट, खाद, सैंड और गार्डन सॉइल, मिट्टी को तीनों को बराबर मात्रा में लिया है और इसको अच्छे से आपस में मिक्स कर देंगे और इस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें से पत्थर और जो वीड्स हैं, घास है, कूड़ा है, उसको हम हटा देंगे और इसको हम सनलाइट में थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। और इसको हम ये प्लास्टिक पेंट की बकेट है उसमें हम लगाएंगे। इन तीनों पौधों को अलग अलग बकेट है हमारे पास, इन तीनों पौधों को अलग अलग लगाएंगे। इसको अच्छा दिखाने के लिए, लगने के लिए हम इसको पेंट करेंगे, जिससे कि हमारी जो ये बकेट है खूबसूरत लगे दिखने में। अब जो हम इस बकेट में हमने छेद किया है और उसमें पत्थर डाले हैं नीचे, और जो हमने सॉइल का मिक्सचर तैयार किया था उस मिक्सचर को इस बकेट में हम डालेंगे और इस बकेट को सॉइल के मिक्सचर से फुल कर देंगे। आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपकी कंपोस्ट है, सैंड है और सॉइल है वो गीली ना हो। उसको अच्छे से आप पहले सनलाइट में सुखा दें, जिससे कि इसमें अगर कीड़े हों तो वो मर जाए। ये फिल करने के बाद जो हमने प्लांट परचेज़ किए थे, ऑर्डर किए थे, ये तीनों प्लांट्स को अलग अलग कर देंगे और उसको एक एक करके लगाएंगे। ये देखिए पिंक स्किन वाइट फ्लेश का ये पौधा है और इसमें जो जड़ वाला एरिया है, रूटिंग वाला एरिया है, उसको हम सॉइल से कवर करेंगे। ये देखिए इसमें रूट्स आई हुई हैं।
रूटिंग वाले पोर्शन को हम सॉइल में लगाएंगे। सॉइल में लगाने के बाद, मिट्टी में लगाने के बाद इसको जो रूट है उसको सॉइल से कवर करके चारों तरफ से अच्छे से प्रेस करेंगे, मिट्टी को, सॉइल को प्रेस करेंगे। प्रेस करके अच्छे से प्रेस करना है रूट को हमें सॉइल से कवर करके फिर जो मिट्टी है उसको प्रेस करके लगाना है। ये देखिए हमारा पौधा लग चुका है। ऐसे ही एक एक करके हम जितने भी प्लांट हैं सबको लगा देंगे। ये देखिए इसकी कटिंग, इसको भी हम वैसे ही लगाएंगे। जो इसकी रूट है प्लांट की, जो ये रूट है, ये देखिए इसमें रूट रूट आई हुई है, रूट्स आई हुई है, इसको हम मिट्टी में कवर कर देंगे और लगा देंगे वैसे ही। और प्लांट्स को लगाने के बाद इसमें हम पानी डाल देंगे पौधों में, प्लांट्स में, और देखते हैं कि इसकी फ्लावरिंग फ्रूटिंग कैसी होती है। ऐसे ही सारे प्लांट्स लगा दिए हमने, तीनों प्लांट। और इसकी कटिंग के थ्रू भी लग सकते हैं प्लांट्स और आप इसके सीड के थ्रू भी इसका प्रोपगेशन कर सकते हैं। ये सारे प्लांट्स हमारे लग गए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट्स करें। Thanks for watching.